Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and vlog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ रिव्यू शेयर करने वाली हूँ अपनी फ्यूचरा की nonstick kadai का। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसकी आउटर पैकेजिंग देख लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि एक कार्डबोर्ड की पैकेजिंग है। Futura non stick advance cookware इसके ऊपर लिखा हुआ है और आप देख पा रहे होंगे कि ये 1.5 लीटर की है, जो कि काफ़ी छोटी है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है 1.5 लीटर deep fry pan. ये कढ़ाई जो है वो काफ़ी डीप सी है। अगर आप कोई फ्राई, कोई चीज़ फ्राई करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी है। नीचे ये हॉकिंस लिखा हुआ है, हॉकिंस का ब्रांड है तो बहुत अच्छा है, आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर इसकी क्वालिटी के बारे में मेंशन किया हुआ है और यहाँ पर लिड का ऑप्शन दिख रहा है, बट लिड इसके साथ नहीं आई हुई है। तो वैसे इसके साथ किसी किसी कढ़ाई में 1.5 लीटर में नहीं आती है, हो सकता है कि 2.5 लीटर के उसमें स्टील का लिड आता हो। तो ओपन करके देखते हैं। तो ये देखिए इसके अंदर है ये मेरी छोटी सी प्यारी सी कढ़ाई, जो कि काफ़ी छोटी है। अगर आपकी फैमिली में चार पांच मेंबर हैं तो आप ये वाली मत लीजिएगा, जो 2.5 लीटर की आती है वो बेस्ट रहेगी। इसी के साथ साथ इसमें एक वुडन का स्पैचुला है और ये स्क्रबर है साफ़ करने के लिए जो नायलॉन का आता है। दो साल की गारंटी का कार्ड भी है और इस ये कुछ कार्ड सा है, इसमें कुछ चेतावनी लिखी हुई है कि आपको इसे कैसे यूज करना है। तो बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो मैंने इसे नॉर्मल शॉप से ख़रीदा हुआ है, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो ये देखिए ये बहुत अच्छी है, देखने में भी बहुत अच्छी है और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। थिकनेस आप इसकी देख पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छी थिकनेस है। बाहर से ये भी एकदम अच्छे से शाइन कर रही है और ख़ास बात यह है कि चिकनी है तो गंदी होने का कोई टेंशन नहीं रहता है, आसानी से क्लीन हो जाती है। और इसके हैंडल बहुत अच्छे हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। बस यही है कि ये कढ़ाई थोड़ी सी छोटी है, अगर आप अपने फैमिली के लिए लेना चाहते हैं, छोटी लेना चाहते हैं तब तो ठीक है, नहीं तो आप 2.5 लीटर वाली लीजिए। नीचे बैक साइड पर लिखा हुआ है two twenty two centimetre diameter और थिकनेस इसकी काफ़ी अच्छी है, क्वालिटी बहुत अच्छी है। ओवरऑल आप कह सकते हैं कि ये कढ़ाई बहुत अच्छी है। अगर आप लेना चाहते हैं तो फ्यूचरा की nonstick kadai बिल्कुल ले सकते हैं। साइज़ आप अपनी ज़रूरत के अनुसार 1.5 लीटर या 2.5 लीटर या इससे भी बड़े साइज़ में आती होगी, मैंने चेक नहीं किया हुआ है। तो वुडन का स्पैचुला है तो वुडन का स्पैचुला या सिलिकॉन के स्पैचुला ही nonstick के बर्तनों में यूज करना चाहिए। अब बात करते हैं इसकी एमआरपी की। तो इसमें एमआरपी नाइन हंड्रेड रुपीज़ लिखी हुई है, बट फ्रेंड्स इसमें कुछ डिस्काउंट था जिसकी वजह से मुझे ये एट हंड्रेड की मिली हुई है।
आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ओवरऑल ये कढ़ाई मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। आई होप कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।